The ranveer show clips में आपका स्वागत है, जहां आप झट-झट से बहुत कुछ सीख सकते हो। एक और रूल अभी लोग जाने लगे हैं कि सनस्क्रीन ज़रूरी होती है।
हम्म।
अ, इसका लॉजिक क्या है? क्योंकि जैसे कि मैंने कहा कि दूध को लेकर लोग ऑफेंड हो जाते हैं, कभी-कभी सनस्क्रीन को लेकर भी लोग ऑफेंड हो जाते हैं।
हम्म।
तो लॉजिक क्या है, सनस्क्रीन क्यों लगानी चाहिए?
या क्यों लगाने चाहिए?
क्योंकि सूरज है तो विटामिन डी मिलता है, पर क्या-क्या होता है सूरज की रोशनी की वजह से?
हाँ, ओके। तो विटामिन डी हमको सिर्फ सूरज के रोशनी से नहीं मिलता है, खाने में भी बहुत सारा विटामिन डी है।
जी।
तो ऐसा मत सोचना जो बॉडी का रिक्वायरमेंट विटामिन डी का है सिर्फ सूरज से पूरा होता है, नहीं है।
जी।
अगर सूरज का आपको जितना मिल रहा है, जो भी 10-20% वो चाहिए तो मिल रहा है, ये खुला है, ये खुला है, ये खुला है, ये खुला है, इतने में क्यों लगाने का है?
जी।
तो ये खुला रहना ज़रूरी नहीं है कि मेरा विटामिन डी बदन का जो चाहिए वो पूरा हो। पहला वो चीज़ हम समझ लेते हैं। सनस्क्रीन क्यों चाहिए? क्योंकि अगर आप सनस्क्रीन डाल नहीं रहे हो तो सन से कुछ चीज़ें हो सकता है। यूवी रेस तो हमको सब पता है, है ना, वो हार्मफुल रेस है। लेकिन अभी बहुत सारा स्टडीज़ में हमको ये भी पता चला है सिर्फ विजिबल रेस जो हमको आंख को दिखता है और वो हार्मफुल नहीं है हम समझ रहे थे, उसमें भी हार्म हो सकता है स्किन को। और उससे पहले एक इंफ्रारेड रेस आता है सन से जिसे हीट होता है, वो पहले हम सोचते थे वो कुछ ये नहीं है, सिर्फ यूवी रेस है जो वो बैंड है उतना ही है। लेकिन अभी हमको समझ में आया इंफ्रारेड भी ब्लॉक करना चाहिए, नहीं तो उससे जो हीट होता है उसमें स्किन लाल होता है, उसके वजह से फिर डार्क हो जाता है, पिगमेंटेशन हो जाता है, उसमें भी इन्फ्लेमेशन बढ़ता है।
जी।
यूवी रेस से वो डीएनए चेंज कर देता है, तो इसलिए उससे एजिंग जल्दी हो सकता है, आपका कोलाजन टूट सकता है, इलास्टिन, अ, ऐसा गट ये स्ट्र-, ये हो जाता है, कड़क हो जाता है। अम, और फिर आपका जो ग्राउंड सब्सटेंस है जिसमें ये कोलाजन इलास्टिन सब जी रहे हैं वो कम हो जाएगा। और फिर आपका विजिबल लाइट जो ज़्यादा होता है उ-, उसमें से भी जो हार्म होता है वो भी पिगमेंटेशन बढ़ा सकता है। तो ये सब चीज़ें एज को जल्दी कर सकता है, जो हम एक्सेलरेट बोलते हैं, एज एक्सेलरेट कर सकता है।
हम्म।
स्किन का एक, एक जैसा थिकनेस हो जाता है, अच्छा थिकनेस नहीं है, वो लेदर जैसा कड़क थिकनेस हो सकता है, एलास्टोसिस बोलते हैं हम।
हम्म। जी।
कोलाजन पूरा कट सकता है जैसा मैंने बोला है, तो स्किन बहुत ड्राई हो जा सकता है, लाल हो सकता है और पिगमेंटेशन बढ़ सकता है। इतना चीज़ हो सकता है सन के डैमेज से।
जी।
इसलिए सनस्क्रीन डालना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोग मुझे ये पूछते हैं, हमारे मम्मा पापा तो सनस्क्रीन नहीं डाले थे, लेकिन वो ज़माने में इतना पोल्यूशन नहीं था। दूसरा, हमारा जो एक लेयर होता है ओजोन लेयर करके, वो इंटैक्ट था, करेक्ट, वो इंटैक्ट था, मतलब वो एकदम बड़ा था, पूरा था, तो वो कुछ फिल्टर जैसा काम करता है, तो बहुत सारी हार्मफुल रेज वो फिल्टर करता था।
ध-, धरती के ऊपर, पृथ्वी के ऊपर। जी।
आजकल ओजोन लेयर में सब होल पड़ गए तो सभी नेगेटिव रेज जो हमको नहीं चाहिए वो भी नीचे आ रहा है।
जी।
तो हमारा जो डैमेज मम्मा पापा के टाइम पे नहीं होता था वो ज़्यादा होता है।
जी।
पोल्यूशन के वजह से जो डैमेज होना चाहिए उसको टेन एक्स हो जाएगा, वो उतना ज़्यादा हो जाएगा वही डैमेज, वो भी हो रहा है।
हम्म।
और हम लोग पहले जैसा खाना भी नहीं खा रहे, अगर खा भी रहे तो उनका जो सत्व है, नरिशमेंट है, वो पहले जैसा है नहीं।
जी।
और हमारा स्ट्रेस बढ़ गया है। मम्मा पापा दिन में एक काम करते हैं या उनका एक ड्यूटी होता था, हम लोग तो दस हज़ार में मज़े लेते हैं और वी बिलीव इन मल्टीटास्किंग, उसमें प्राइड लेते हैं।
जी।
उसके वजह से भी बहुत सारा गड़बड़ हो रहा है। हम टाइम पे नहीं सोते हैं, लाइफस्टाइल ठीक नहीं है, सिगरेट स्मोकिंग ब्ला ब्ला ब्ला, तो ये सब के वजह से डैमेज इतना ज़्यादा है। तो उनको बिना सनस्क्रीन चल गया, हमको नहीं चलेगा।
अगर आपको ये क्लिप अच्छा लगा तो ऐसे ही हजार क्लिप्स अपलोड किए गए हैं इस चैनल पर, बस देखते जाओ और सीखते जाओ।